जोहार दोस्तों, आप सभी को फिर से एक बार Johar Exam में स्वागत है। दोस्तों आज हम लोग का Sociology का पेपर क्या बोलते हैं, सेकेंड क्लास है, ठीक है। आज की हम लोग इस क्लास में देखने वाले हैं क्या दोस्तों, तो हम लोग देखने वाले हैं आज पेपर, सॉरी पेपर आ जा रहा है, और सेकेंड क्लास में आज हम लोग Sociology पढ़ेंगे सामाजिक अनुसंधान की प्रकृति, ठीक है। सामाजिक अनुसंधान की प्रकृति क्या है उसके बारे में हम लोग गहन अध्ययन करेंगे, ठीक है। तो जितने भी ये आप लोग jharkhand mahila supervisor में Sociology लिए होंगे तो उन लोग के लिए वीडियो है, ठीक है। उन लोग आप लोग देखिए, ठीक है, और आप लोग को अच्छा लगेगा, ठीक है, और पढ़िए, ठीक है। तो देखिए हंड्रेड परसेंट आप लोग क्वेश्चन यहीं से आप लोग को भेजने वाला है, ठीक है। आप लोग इतना प्रैक्टिस करवा दिया जाएगा, आप लोग मुँह जबान याद हो जाएगा, ठीक है। बस आप लोग को अभी सपोर्ट करने की ज़रूरत है, ठीक है। बिना सपोर्ट के बिना क्या कोई चीज़ आज तक हुआ है? कुछ नहीं हुआ है, है ना। देखिए आप खड़ा है तो आपका पैर है तब खड़ा है, तो सपोर्ट हुआ है कि नहीं? उसी तरह आप लोग सही अच्छे से मतलब पढ़िएगा तो आप लोग के लिए बेहतर से बेहतर कंटेंट आप लोग के लिए प्रोवाइड करवाने का प्रयास करूँगा, ठीक है। तो चलिए देखिए, सामाजिक संबंधों, घटनाओं और तथ्यों व प्रक्रियाओं की व्याख्या करना, ठीक है, इसके बारे में हम लोग जानते हैं। तो देखिए सामाजिक अनुसंधान के अंतर्गत मानव व्यवहार का अध्ययन किया जाता है। सामाजिक अनुसंधान का, अ, में किस चीज़ का अध्ययन किया जाता है? मानव व्यवहार, है ना। मानव किस तरह व्यवहार करते हैं, कैसे रहते हैं, उसका चल चलन चालन, उन सभी के बारे अध्ययन किया जाता है, है ना। देखिए समाज में रहने वाले अन्य सदस्यों एवं समूह के साथ उनके संबंध, उनकी विभिन्न प्रक्रियाओं और अंतर्क्रियाओं का अध्ययन किया जाता है। देखिए, अ, समाज में लोग कैसे रहते हैं, है ना, कैसे संबंध रखते हैं, कैसे वार्तालाप करते हैं, इन सभी का अध्ययन हम लोग सामाजिक अनुसंधान के अंतर्गत में आता है और इसमें हम लोग इसी का अध्ययन करते हैं, है ना। देखिए विभिन्न सामाजिक तथ्यों एवं घटनाओं जो कि व्यक्ति के व्यवहार को प्रभावित करती है, उसका विश्लेषण सामाजिक अनुसंधान के अंतर्गत किया जाता है। यानी कि सामाजिक का जो मतलब अध्ययन किया जाता है वही हम लोग का सामाजिक अनुसंधान है, है ना। देखिए अब हम लोग देखते हैं सामाजिक संबंधों के बारे में नवीन तथ्य खोज करना, है ना। सामाजिक संबंध के बारे में हम लोग नया चीज़ों के बारे कैसे सर्च करेंगे, रिसर्च करेंगे, तो उसके लिए आप लोग देखिए, देखिए सामाजिक अनुसंधान को उद्देश्य किसी घटना के संबंध या व्यक्तियों के पारस्परिक संबंधों में नवीन तथ्यों एवं नियमों की खोज करना है। इन नवीन तथ्यों की खोज द्वारा सामाजिक अनुसंधान, सामाजिक संबंधों द्वारा निर्मित संरचना एवं सामाजिक संगठन की भी समझने एवं इनका स्पष्टीकरण करने में सहायता देता है, राइट।
नेक्स्ट है आप लोग का सामाजिक समस्याओं की प्रकृति एवं कारणों का अध्ययन, है ना। समाज में बहुत सारे समस्या भी रहते हैं, है ना, उसका मूल <coughs> जो मतलब मूल जड़ जो मतलब उसका कारण क्या है उसका अध्ययन। तो देखिए इसमें क्या है, सामाजिक अनुसंधान में विविध प्रकार की सामाजिक समस्याओं की प्रकृति एवं उनके कारणों का पता लगाने का प्रयास किया जाता है। <coughs> देखिए सामाजिक समस्याओं में आप लोग का बहुत सारे कारण होते हैं, समाज में बहुत सारे होते हैं, है ना, उन सभी के बारे अध्ययन करना, पता लगाना, यही हम लोग का सामाजिक समस्या की प्रकृति है, ठीक है। जब तक सामाजिक समस्याओं की प्रकृति एवं कारणों को पता न हो तब तक उनका उपचार संभव नहीं है। जब तक कोई भी समस्या का मतलब समाज में ही है ना, कोई भी आदमी कोई समस्या, उसका समस्या के बारे में हमको पता ही नहीं रहेगा तो उसका सोल्यूशन कैसे हो, नहीं हो पाएगा। इसीलिए सामाजिक समस्याओं की प्रकृति एवं कारणों का पता आ, सबसे पहले चलना चाहिए और तब ही जाके कुछ हो सकता है, है ना, संभव है। पीवी यंग का कहना है कि सामाजिक अनुसंधान वैद्यकीय समस्याओं से केवल वही तक संबंध है जहां तक वे आधारभूत सामाजिक प्रक्रियाओं, मानव व्यवहार तक व्यक्तित्व के विकास अथवा विघटन पर प्रकाश डालती है, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं आप लोग समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट है प्राचीन तथ्यों का पुनरीक्षण, है ना, प्राचीन तथ्यों का पुनर्परीक्षण व सुधार करना। नवीन नियमों तथा सिद्धांतों के निर्माण के साथ साथ सामाजिक अनुसंधान का उद्देश्य प्राचीन तथ्यों की पुनर्परीक्षा करना एवं उनमें सुधार करना भी है। समयानुकूल समय के हिसाब से ज्ञान के आधार पर सामाजिक तथ्यों की व्याख्या करना मानव जीवन को समझने के लिए बहुत ही जरूरी अनिवार्य है। नेक्स्ट है आप लोग का वैज्ञानिक पद्धति का प्रयोग, है ना। वैज्ञानिक पद्धति का हम लोग प्रयोग कैसे करेंगे, तो देखिए सामाजिक अनुसंधान में वैज्ञानिक पद्धति का प्रयोग किया जाता है ताकि विश्वसनीय एवं प्रमाणिक तथ्यों का संकलन किया जा सके, है ना। वैज्ञानिक पद्धति का समाज में सामाजिक अनुसंधान इसलिए किया जाता है ताकि जो विश्वास से सही है उसको मतलब जांच किया जाता है, निष्पक्ष व्याख्या द्वारा मानव संबंधों की प्रकृति को समझा जा सकता है, ठीक है। ये आप लोग कंप्लीट हो गया। अब हम लोग देखते हैं सामाजिक अनुसंधान की विशेषता। सामाजिक अनुसंधान की भी कुछ विशेषता होगा, तो इसमें फर्स्ट विशेषता आप लोग है प्राकल्प, क्या है, प्राकल्पना की जांच है। प्राकल्पना की जांच क्या है तो आप लोग देख लीजिए। सामाजिक अनुसंधान प्राकल्पना के निर्माण से प्रारंभ होता है। सामाजिक अनुसंधान प्रकल्पना के निर्माण से शुरू होता है और इसका मुख्य उद्देश्य समाज से संबंधित प्राकल्पनाओं की जांच करना होता है, है ना।
नेक्स्ट है आप लोग का व्यवहारिक एवं शुद्ध अनुसंसाधन। व्यवहारिक एवं शुद्ध अनुसंसाधन क्या है तो उसके बारे में आप लोग देख लीजिए। गुड्डे एवं होट ने लिखा है कि सामाजिक अनुसंसाधन समाज से संबंधित ही दो प्रकार के अनुसंसाधन होते हैं, शुद्ध अनुसंसाधन और व्यवहारिक अनुसंधान। अनुसंसाधन कितने प्रकार के होते हैं तो ये मेनली टू टाइप्स ऑफ क्या अनुसंसाधन। देखिए शोध अनुसंसाधन पुस्तकालय उपलब्ध विषय से संबंधित सामग्री का क्रमबद्ध तरीके से वर्गीकरण और विश्लेषण करके शोध सिद्धांत का निर्माण करता है, है ना। व्यवहारिक अनुसंसाधन वास्तविक समस्या से संबंधित क्षेत्र से तथ्य एकत्र करके प्रकल्पना का परीक्षण करता है। नेक्स्ट है आप लोग का थर्ड पे कार्य कारण संबंध का अध्ययन। कार्य कारण संबंध का अध्ययन क्या है, इसमें आप लोग देखिए सामाजिक अनुसंधान परिकल्पना और अध्ययन की समस्या से संबंधित तथ्यों का परस्पर कारण प्रभाव, है ना, संबंध का अध्ययन करता है। प्राकल्पना में वर्णित समीकरण की जांच कारण के संदर्भ में करता है, है ना। नेक्स्ट है आप लोग का वैज्ञानिक चरणों का पालन। वैज्ञानिक चरणों का क्या पालन होता है सामाजिक अनुसंधान, उसको आप लोग जान लीजिए। तो सामाजिक अनुसंधान में अनुसंधानकर्ताओं द्वारा वैज्ञानिक शोध के चरणों का कठोरता से पालन किया जाता है ना। सामाजिक अनुसंधान में वैज्ञानिक चरणों का बहुत ही कठिन तरीके से कठोरता से इसका पालन किया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट, सिद्धांतों का परीक्षण। क्या है? सिद्धांतों का परीक्षण, राइट। अब हम लोग देखते हैं सिद्धांतों का परीक्षण, ठीक है। सिद्धांतों का परीक्षण क्या है, तो सिद्धांत कई प्रकार के होते हैं, जैसे में आप लोग का विश्लेषणात्मक हो गया, आदर्श आदर्शात्मक हो गया, आप लोग का तत्व मीमांसनीय हो गया आदि। सामाजिक अनुसंधान जब प्राकल्पना द्वारा सिद्धांत का परीक्षण करके निर्माण करता है तो वो वैज्ञानिक सिद्धांत कहलाता है। वैज्ञानिक सिद्धांतों की जांच नवीन तथ्यों द्वारा समय समय पर और उनकी प्रामाणिकता, विश्वसनीयता तथा सत्यनिष्ठा सत्यता के लिए होनी चाहिए, होती रहनी चाहिए। यह कार्य सामाजिक अनुसंधान करता है, है ना। वैज्ञानिक सिद्धांतों का परीक्षण करके उन्हें पुनः स्थापित, खंडित, संशोधित और त्याग देता है, राइट। नेक्स्ट आप लोग नवीन प्रविधियों की खोज। नवीन प्रविधियों की खोज क्या है तो इसको आप लोग जान लीजिए सिक्स नंबर पॉइंट को, ठीक है।
सामाजिक अनुसंधान में प्रकल्पना की जांच, तथ्यों का संकलन, सिद्धांतों की सत्यता आदि से संबंधित अध्ययन करने के अतिरिक्त नवीन प्रविधियों की खोज भी की जाती है। अनेक ऐसी परिकल्पनाएं होती हैं जिनकी जांच करने और उनसे संबंधित तथ्य संकलन की प्रविधियां विज्ञान में नहीं होती। ऐसी परिकल्पनाओं का परीक्षण करने के लिए सामाजिक अनुसंधान सर्वप्रथम नवीन प्रतिबंध की खोज करता है, है ना। नेक्स्ट है समस्याओं के कारणों की खोज। समस्याओं के कारणों की खोज क्या है, इसको आप लोग जान लीजिए। तो सैद्धांतिक अनुसंधान का व्यवहारिक समस्याओं के केंद्रीय कारकों का पता लगाना प्रमुख इसका उद्देश्य है। मान लीजिए कि विभिन्न प्रजाति के समुदाय खेल के मैदान में लड़ते हैं। इस समस्या का तत्काल समाधान ये कर दिया जाता है कि अलग-अलग प्रजाति समूह को अलग-अलग समय में खेल का मैदान को दिया जाता है। लेकिन ये सैद्धांतिक अनुसंधान इनका समाधान प्रस्तुत करेगा कि उन्हें सामाजिककरण, सामाजिक अंतःक्रिया, समूह के मानदंड और आदि बचपन से सिखाए जाए तो बड़े होकर भी परस्पर मित्रतापूर्ण रहेंगे, है ना। देखिए बचपन में ही मिलजुल के रहने के लिए अगर उसको सिखाया जाएगा तो जाहिर सी बात है बड़े होकर भी वो मिलजुल के मित्रता दोस्ती यारी बना के ही अपना जीवन यापन करेगा। अब हम लोग देखते हैं और समस्याओं का समाधान, है ना। समस्याओं का समाधान, सैद्धांतिक अनुसंधान अनेक विकल्पों और समाधानों का विकास होता है। समस्याओं के समाधान में सैद्धांतिक अनुसंधान में अनेक विकल्पों और समाधानों का विकास होता है, जिसके परिणाम स्वरूप समस्याओं के अनेक समाधान उपलब्ध हो जाते हैं। समाधान से समस्याओं के निराकरण की लागत कम हो जाती है ना। समाधान से समस्या आ, जो होता है वो प्रॉब्लम जो होता है वो सोल्व हो जाता है, है ना, और समस्या थोड़ा कम हो जाता है। गुड एंड होट का कहना है, गुड और होट का कहना है कि सिद्धांतों के विकास के द्वारा अनेक व्यवहारिक समस्याओं का समाधान करना होगा। देखिए आप लोग इस तरह का प्रश्न आता है, गुड होट ने क्या कहा था, है ना, ये सबको आप लोग याद करना तो कंपलसरी है, है ना। मैथ रीजनिंग तो है नहीं कि आप लोग को ट्रिक देके समझाएं, ठीक है, ये आप लोग को पढ़ना ही होगा। देखिए नाइन नंबर में आप लोग का प्रशासन को व्यवस्थित करना है ना। प्रशासन को व्यवस्थित करने का मतलब क्या, तो इसको जान लीजिए। प्रशासन अनुसंधान प्रशासन को व्यवस्थित चलाने में सहायता पहुंचाता है, ठीक है। अनुसंधान प्रशासन को व्यवस्थित चलाने में सहायता पहुंचाता है। सरकारी तथा व्यापारिक संगठनों ने अनुसंधान केंद्रों से सूचना एकत्र करके उनका उपयोग करना शुरू कर दिया। सामाजिक सैद्धांतिक अनुसंधान उपकरणों तथा तकनीक का मूल्यांकन करते हैं, जिसका पुरानी और नई समस्याओं के समाधान में उपयोग किया जाता है। गुड एवं हॉट के अनुसार सैद्धांतिक क्या है, सैद्धांतिक अनुसंधान के एक प्रमुख उद्देश्य समस्याओं का समाधान करना है, है ना, जो प्रशासन के मानकात्मक पद्धति प्रदान करता है, ठीक है।
नेक्स्ट है आप लोग का प्रकार्यात्मक अध्ययन। प्रकार्यात्मक अध्ययन क्या है? तो देखिए, व्यवहारिक अनुसंधान सामाजिक घटनाओं और अध्ययन की सामग्री से संबंधित तथ्यों का प्रकार्यात्मक अध्ययन करता है। तथ्यों में परस्पर एक दूसरे के बीच कारण, प्रकार और सॉरी प्रभाव का क्या संबंध है, है ना, ये सब है। सामाजिक व्यवस्थाओं को समझने के लिए संबंधित तथ्यों के गुण और प्रभाव का अध्ययन आवश्यक है। सामाजिक अनुसंधान इस कार्य को कार्यबद्ध तथा व्यवस्थित रूप से करके हमारे सामने प्रस्तुत करता है कि तथ्यों के तथ्यों के क्या क्या गुण हैं, क्या क्या दोष है, प्रभाव, ये सब। विभिन्न तथ्य दूसरे तथ्यों के कैसे प्रभावित होते हैं और किस प्रकार से उनको प्रभावित करते हैं, इससे सामाजिक व्यवस्थाएं और अन्य सामाजिक घटनाओं को समझने में सुगमता रहती है। समाज के संतुलन, गतिशीलता, निरंतरता और व्यवस्था आदि के लिए इन सबका ज्ञान आवश्यक है। जो सामाजिक अनुसंधान समाजशास्त्रियों और सामाजिक वैज्ञानिकों, समाज सुधारकों, योजना <coughs> योजनाकारों ये सब उपलब्ध कराते हैं ना। गुड और होट ने भी लिखा है कि बाल अपराध, निर्धनता, भिखारी आदि सामाजिक समस्याओं को समझने में यह ज्ञान उपयोगी है, है ना। ये भी तो बहुत सारा गहन सा एक प्रश्न उठता है कि बाल अपराध क्यों होता है, उसको रोकने का भी उपाय किया जाना चाहिए, है ना। निर्धन क्यों आदमी रह जाता, उसके लिए भी व्यवस्था किया जाना चाहिए, तो उसके लिए भी व्यवस्था किया जाएगा, ठीक है। हम लोग अब बात करते हैं सामाजिक अनुसंधान के विषय क्षेत्र, है ना। सामाजिक अनुसंधान के विषय क्षेत्र क्या क्या है, तो उसके बारे में हम लोग गहन अध्ययन करेंगे, है कि नहीं। सभी के बारे में हम लोग लीनियर बाय और डिस्कस करने का प्रयास करेंगे, है ना। और आप लोग का समझने में थोड़ा सहूलियत होगा, है ना, आसानी होगा, तो उसके लिए भी आप लोग को प्रिपेयर रहने की आवश्यकता है, ठीक है। देखिए, मंजिल उन्हीं को मिलता है जो उसमें हंड्रेड परसेंट लगा रहता है। किसी भी फील्ड में आप चाहे पढ़ाई लिखाई या बिजनेस जो भी करते हैं, ठीक है, अगर आप लोग हंड्रेड परसेंट देते हैं तो सफलता भी आप लोग का हंड्रेड परसेंट गारंटी रहता है। किसी भी फील्ड में आप लोग का दस से बीस परसेंट लोगों को ही सफलता मिलता है, बाद बाकी लोग असफल ही हो रहता है, क्योंकि सभी लोग हंड्रेड परसेंट दे नहीं पाते। जो हंड्रेड परसेंट देता है उसको सफलता मिलता है। तो इसीलिए क्या करना है, सफलता के लिए अगर आप लोग jharkhand mahila supervisor में जॉब चाहते हैं तो आप लोग हंड्रेड परसेंट लगाइए, ठीक है। और जो जो आप लोग को हम बता रहे हैं वो आप लोग पढ़िए, आप लोग हंड्रेड परसेंट सिलेक्शन होगा, आप लोग को टेंशन लेने की कहीं से भी आवश्यकता नहीं है, ठीक है। और ये आप यहाँ के साथ साथ आप लोग अपने से भी रिसर्च करके गूगल से पढ़ सकते हैं, ठीक है। वहाँ भी बेहतर तरीके से आप लोग को बताया जाता है, है ना। उसको भी आप लोग देखिए, जो जो टॉपिक हम बता रहे हैं उसको आप लोग हाईलाइट कर लीजिए, नोट डाउन करते जाइए, ठीक है। और उसको गूगल में भी एक बार देखिए, ठीक है। जैसे समझ में आता है आप समझिए और एग्जामिनेशन में आप लोग अच्छा स्कोर कीजिए और jharkhand mahila supervisor में एक सीट अपना पक्का कीजिए, है कि नहीं। देखिए तो हम लोग पढ़ेंगे आज सामाजिक अनुसंधान का विषय क्षेत्र। सामाजिक अनुसंधान की विषय क्षेत्र क्या क्या है तो उसके बारे में आप लोग जानकारी प्राप्त कर लीजिए, ठीक है। तो देखिए सामाजिक अनुसंधान का विषय क्षेत्र बहुत व्यापक और जटिल है ना, बहुत इसका व्यापक और थोड़ा हार्ड है। सभी प्रकार के समाज और सामाजिक घटनाएं इसके अध्ययन क्षेत्र के अंतर्गत आते हैं। इतना ही नहीं, घटनाओं से संबंधित अध्ययन के विभिन्न पक्ष भी इसका विषय क्षेत्र है, जैसे घटनाओं के कारणों की खोज करना, नवीन तथ्यों के आधार पर सिद्धांतों का निर्माण करना, ये सब है। पुराने स्वीकृति सिद्धांतों को वर्तमान सामाजिक परिस्थितियों के संदर्भ परीक्षण करके पुनः सत्यता को स्थापित करना या रद्द करना, ये सब भी है। सामाजिक घटनाओं का एस्थेटिक और गति प्रवृत्ति के नियमों की खोज करना आदि है। सामाजिक अनुसंधान के विषय क्षेत्र के व्यवस्थित और पूर्ण विवेचन के लिए समय समय पर विभिन्न विद्वान कुल्ले, है ना, George Herbert Mead, Burgess Thomas और कार्ल पियर्सन आदि के द्वारा किए गए सामाजिक अनुसंधान को और व्यक्त विचारों के आधार पर निम्न क्षेत्र निर्धारित किए गए ना, कुछ क्षेत्र निर्धारित किया गया कि सामाजिक अनुसंधान का विषय क्या है, है ना। तो सामाजिक अनुसंधान का विषय क्या है, तो ये गहन एक मुद्दा है, तो इसके बारे में आप लोग जान लीजिए। तो क्षेत्र संगठित समाजों और उनकी सामाजिक संरचना का अध्ययन करना और उनके संबंध में नवीन दृष्टि प्रदान करना है। इस प्रकार के सामाजिक अनुसंधान के उदाहरण Charles H Cooley, George S Mead, W I Thomas और एफ जनानियक आदि के हैं, हैं। तो नेक्स्ट आप लोग का क्या है, सामाजिक अनुसंधान का विषय, ये भी शायद सेम ही है। अच्छा हाँ सेम ही है। देखिए क्षेत्र वैज्ञानिक अन्वेषण की नवीन क्षैतिज या परिधि निश्चित करना, उन्नत प्रयोग सिद्ध कार्यविधि के नवीनतम सिद्धांत प्रदान करना और नवीन अवधारणाओं का सुझाव देना डब्ल्यू आई थॉमस का अध्ययन इसका उदाहरण है। अपने व्यक्तित्व और सामाजिक संगठन और विघटन के अध्ययन में नवीन प्रवृत्ति अपनाई थी, ठीक है। नेक्स्ट है आप लोग का, देखिए इसके विषय क्षेत्र के अंतर्गत, इसके विषय क्षेत्र के अंतर्गत क्या क्या है उसके बारे में आप लोग जान लीजिए कि ऐसे अध्ययन करने होते हैं जो विद्वान सिद्धांतों की जांच करने वाले हो, ठीक है।
वर्तमान में प्रचलित सिद्धांतों की नवीन परमाणु के आधार पर प्रचलित सिद्धांतों का संशोधन करते हो। पी हैर हैर रंग ने लिखा है कि अनुसंधान के कार्य विद्वान ज्ञान में नवीन जान जोड़ना है। ऐसा नवीन ज्ञान की वृद्धि के साथ साथ पुरानी और प्रमाणित धारणाओं की जांच करके रद्द करके भी किया जा सकता है, राइट। नेक्स्ट है आप लोग का सामाजिक अनुसंधान के विषय। सामाजिक अनुसंधान के विषय क्या है? क्षेत्र के अध्ययन की नवीन प्रविधियों का निर्माण करना भी है। इनकी रुचि का विस्तृत क्षेत्र विद्वान वैज्ञानिक सिद्धांतों के दृष्टिकोण के अनुसार अधिक से अधिक तथ्यों को एकत्र करना, उनका विश्लेषण करना, इसके बाद अध्ययन के लिए नवीन प्रविधियों को स्थापित करना है। नेक्स्ट हम लास्ट देखिए, सामाजिक अनुसंधान के एक और रुचि का विषय, ठीक है, ये क्या है? क्षेत्र परीक्षणात्मक प्रकृति वाला है। इसमें सामाजिक जीवन का व्यवस्थित अध्ययन नियंत्रित और परीक्षणात्मक परिस्थितियों में करना है, ठीक है। तो नेक्स्ट क्लास में हम लोग देखेंगे सामाजिक अनुसंधान की आवश्यकता एवं महत्व, ठीक है, क्या है इसके बारे में देखेंगे। और कल आप लोग का ये समाप्त हो जाएगा, ठीक है, कोशिश करेंगे कल ही समाप्त करने का, ठीक है। तो ठीक है, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय, जोहार। और इस वीडियो को आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि जितने भी jharkhand mahila supervisor में आप लोग क्या बोलते हैं Sociology लिए होंगे तो उनको पास सर्व फॉरवर्ड कर दीजिए, ठीक है। और इस चैनल में आप लोग नहीं होंगे तो बोलेंगे कि Johar Exam को सब्सक्राइब कर लीजिए एंड बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि जब इसी तरह की वीडियो अपलोड हो तो आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल सकेगा। तो ठीक है, फिर मिलते हैं।